हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी, यमी और स्पाइसी evening snacks की रेसिपी जो खाने में काफ़ी टेस्टी होगी, कुरकुरी होगी और अंदर से ये देखिए कितनी ही सॉफ्ट है। और और ये स्नैक्स रेसिपी जो है ना, बच्चे बड़े सभी को बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच चना दाल ले लिया है। इसे ना चार से पाँच घंटे से फुला लिया है और इसे ना देखिए इस तरह से दरदरा पीस लेंगे मोटे मोटे टाइप से। देखिए कुछ इस तरह से। फिर यहाँ पर लेंगे एक बाउल बाउल में लेंगे भुट्टा। मैं यहाँ पे कच्चा भुट्टा का यूज़ कर रही हूँ। आप एक भुट्टा लीजिए और उसे इस तरह से कट कर लीजिए। अगर इस तरह से कट नहीं कीजिएगा तो आप इसे अच्छे से निकाल करके भुट्टे को और इसे मिक्सी में दरदरा भी पीस सकती हैं। देखिए इस तरह से मैंने सभी को हटा करके कट करके ले लिया है। इसी में हम डालेंगे दो बड़े साइज़ के उबले हुए आलू, इससे भी मैश करके मैंने डाला है। फिर यहाँ पे डालेंगे चना दाल जो मैंने दरदरा पीसा था, उसे मिलाएँगे। और फिर इसमें हम डालेंगे कटा हुआ एक बड़ा प्याज और फिर कद्दूकस किया हुआ बीटरूट एक बड़े चम्मच और फिर इसमें दो बड़े चम्मच गाजर मैंने लिया है कद्दूकस करके। आप एक या दो गाजर का भी यूज़ कर सकते हैं। और शिमला मिर्च हरी वाली मैंने डाली है एक बड़े चम्मच छोटे छोटे बारीक काट करके। और यहाँ पे मैं कूट कर डाल रही हूँ अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची दो बड़े चम्मच। और फिर यहाँ पे एक बड़े चम्मच धनिया पत्ता डालेंगे। और नींबू का रस मैंने दो चम्मच लिया है, टू टी स्पून और फिर यहाँ पे कॉर्नफ्लोर पाउडर का इस्तेमाल करेंगे एक से एक बड़े चम्मच। आप यहाँ उसकी जगह गेहूँ का आटा भी ले सकती हैं। फिर मसाले डालेंगे इसमें काली मिर्च पाउडर एक चम्मच, फिर गरम मसाला पाउडर एक चम्मच, फिर इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे एक चम्मच, वन टीस्पून। और फिर इसी में डालेंगे चाट मसाला पाउडर वन टीस्पून और धनिया पाउडर वन टीस्पून और स्वाद अनुसार नमक। इसमें आप और भी सब्ज़ियाँ जो आपको पसंद हैं वो डाल डाल सकती हैं, जैसे कि बीन्स वगैरह। अब सभी को हम मिला लेंगे इस तरह से। सारे मसाले हमारे अच्छे से मिल जाएँगे। तो इसे हम हाथों में ले करके थोड़ा सा आप पानी लगा लीजिए हाथों में या फिर तेल हल्का सा लगा लीजिए। कोई भी तेल कुकिंग ऑयल ले ले करके इसे कोई भी आप शेप दीजिए। मैं यहाँ पर पत्ते का शेप दे रही हूँ। आप चकोर या फिर राउंड, गोल, चिपटी कोई भी साइज़ दे सकते हैं। मैं यहाँ पत्ते लीफ का जो होता है ना शेप उसे दे रही हूँ, इस तरह से बना रही हूँ।
फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स, ये रेसिपी ना बच्चों को आप स्कूल में भी लंच बॉक्स में दे सकती हैं, बहुत ही हेल्दी होती है। तो आप इसे बहुत फ्राई पैन में बटर डाल के भी सेक सकती हैं। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है आधा कप। अब इस तरह से हम सभी को डाल देंगे, जितने भी मैंने बनाया है ना टिक्कियाँ, तो उसे सारे को मैं डाल दूँगी। यहाँ पे गैस का फ्लेम हम रखेंगे लो टू मीडियम और तवे को, फ्राई पैन को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे और तेल को भी तभी उसमें हम डालेंगे और इसे उलटते पुलटते हुए हम तीन से छः मिनट तक इसे हम पकाएँगे। देखिए इस तरह से सभी को हम पलट देंगे और जब ये दोनों साइड से अच्छे से सिक जाएँगी ना तो इसको हल इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे। जैसे कि चाट वाले जो भैया होते हैं ना, अपनी टिक्कियों को प्रेस करते हैं, आलू की टिक्की को, ऐसे ही हम इसे प्रेस करेंगे हल्का हल्का सा उलटते पुलटते हुए। ये देखिए कितनी यमी टेस्टी दिख रही है ये snacks. फ्रेंड्स, आप इसे इवनिंग में चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ और कोई भी सॉस हुआ, टमाटो केचप हुए और कोई भी चटनी हुई उसके साथ आप इसको गर्मा गर्म परोसिए और खाइए। बहुत ही यमी टेस्टी बन करके ये रेडी होती है। तो ये देखिए यहाँ पर ये अच्छे से पक गई है। तब इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे तेल को सेपरेट करते हुए। आप टिश्यू पेपर का भी यूज़ कर सकती हैं, उसके ऊपर आप रख करके जो तेल, एक्स्ट्रा तेल है ना, उसे हटा दीजिए। देखिए इस तरह से हम सारे को हटा लेंगे और फिर दूसरा बैच डाल करके भी इसे हम इसी तरह से बना लेंगे। आप इस स्नैक्स रेसिपी को अपनी किट्टी पार्टी में, बच्चे का बर्थडे पार्टी में बनाइए और धनिया, पुदीना और की चटनी और सॉस के साथ इसे खाइए, क्योंकि ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है। और यहाँ पे देखिए ये दूसरी बार भी ये बन के तैयार हो गई है हमारी सारी स्नैक्स टिक्कियाँ। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें और इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए।